नमस्कार आप सबका बहुत बहुत स्वागत हमारे यूट्यूब चैनल देव नोटेग में अगर आप चाहते थे फ्री में कोडिंग सीखना वो भी वीडियो के थूँ तो आपने आज इस वीडियो के उपर क्लिक करके बिल्कुल सही निरने लिया है क्योंकि हमारे चैनल है आज से ही वीडियो के थूँ वीडियो में कोडिंग सिखाने के लिए शुरू हुआ है और आज हम इस वीडियो में HTML प्रोग्रामिंग के बारे में डिसकस करने वाले हैं त्योंकि HTML प्रोग्रामिंग के बारे आज हम इं intrigued और कुछ बहुत सारे जैसे इश के टैक्स होते इसके फिसकस करने वाले है और कहा या in playable बन नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना क्योंकि अभी इस वीडियो के बात भी और बहुत सारे वीडियो जाने वाले हैं जिसमें मैं HTML या फिर CSS और बहुत सारे से पाइथन और जैसे जावा जावा स्कूर्ट से रिलेटेड में वीडियो को बनाता जाओंगा और आपके पास अगर सही तरह से नोटिफिकेशन नहीं जा पाए तो आप उस कोर्स को पूरी तरह से कंप्लीट नहीं कर पाओगे तो इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक करते रहिएगा ताकि बाखी वीडियो से वो रिलेट करता जाए तो चलिए वीडियो आप शुरू करते हैं तो आप यहां पर देख सकते हैं कि हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर आ चुके हैं तो मैं आपको यहां पर दिखाता हूँ कि HTML is a standard make-up language for creating web pages HTML होता है वो एक standard make-up language होता है जो कि web pages को create करने में मदद करता है मैं नहीं चाहता कि आप direct high level language पर पहुँच जाओ और इसके बाद में आपको basic के बारे में पता नहीं रहे और आप मैं जानता हूँ कि आपको आगे जाकर अब जब आप high level language पर जाओगे आप direct coding करना स्टार्ट करोगे तब फिर आपको basis के जरूत पड़ीगे पड़ीगे अगर आप इसे नहीं सीखो और direct अगर high level language पर चले जाओ तो फिर आपको दिक्कत जरूर होगी तो मैं नहीं चाहता कि आपको दिक्कत हो तो इसलिए मैं बेसिक से स्टार्ट करके आगी वीडियो पर मैं discuss करता चला जाओंगा तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा तो हम यहां पर अपने इस टॉपिक पर आ जाते हैं कि हमारा जो html होता है html is a standard make-up language for creating webpages webpages को बनाने के लिए html का standard make-up language होता है और what is html? html है क्या? तो html stands for hyper test make-up language html का definition होता है या फिर stand for अगर हम उसका माने तो hyper test make-up language माना जाता है और next उसका है html is a standard make-up language for creating webpages जो हमने उपर में आपको बताया था उससे ही यह रिलेट करता है और निक्स्ट आ जाते हैं HTML describe the structure of a web pages अगर हम किसी भी web page को बनाएं तो फिर उसमें HTML किसी को भी जो tag यूज किये जाते हैं वो किसी भी function को describe करते यानि कि उसे define करने में मदद करता है और जो अगला point है वो यह है कि HTML consist of a series of elements यानि कि HTML जो एक series के जो element हम जो आगे बनाएंगे मैं आगे आपको example भी दिखाता हूँ थोड़ी दे आप वीडियो पर बेट कर लो क्यूंकि जो HTML कर जो series जो बनता है उस पर थोड़े थोड़े निदे टेक्स के बात में आपको एक stopper लगाना पड़ता है फिर इसको start करना पड़ता है तो यह series बन जाता है तो वही इसमें बताए जा रहा है और next point यहां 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 जाता है कि HTML elements or the tail the browser or the how to display the content मतलब कि यह simply आपको एक AI जैसे आप में आगे में जाकर बनाओगे तो उसमें भी मतलब AI में automatic मतलब बना दिया जाता है कि यह artificial intelligence होता है वो खुद मतलब decide करके आगे बना देता है लेकिन यह जो HTML होता है उसमें आपको पड़ता है कि मतलब machine learning की तरह है कि आपको कहां पर किस material को रखना है किस text को use करना है और HTML element label pieces of content such as this is a heading, this is a paragraph, this is a link etc. और मैं आपको इसके आगे जो text होते हैं जैसे कि एक heading लिखने के लिए h1 फिर उसको stop करने के लिए h1 slash का हम लोग use करते हैं और paragraph के लिए p1 और फिर उससे stop करने के लिए p1 slash का use करते हैं इनके लिए भी same process है तो हम लोग इसी तरह से इसको आगे बढ़ते हैं तो हम अब लोग next process की तरफ चलते हैं क्योंकि हमारा जो चैनल आपको फ्री में जो coding classes की पूरी पूरी series देगा तो इसलिए चैनल को subscribe करकर जादा जादा शेर जरूर कीजिएगा क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि coding सीखना चाहते हैं और कुछ पानेंशियल स्थिती खराब होने के कारण वो सही से कुछ coding के बारे में सीखने ही पाते हैं उनका जो सपना वो सपना ही रह जाता है तो प्लीज जो हमारे जो चैनल का लिंक है उसे जादा स्रेयर कीजिए और अपने दोस्तों को भी बताइए कि यहां इस चैनल पर बताय ज यहां पर आपको नीचे में दिखता है एच वन माय फस्ट टेंग जो इसको फिर याद रख सकते कि एच और फिर वन मतलब के पहला तो फिर हम लोग इसको एच वन स्लैस करके यूज कर सकते हैं और फिर जूसर पैरग्राफ के लिए हमनों पी फिर इसको बदी को फिरस देख और यह फिर सकते हैं तो नेक्स हम लोग चलते हैं और यहां पर मैं आपको लिखा देना तो है the HTML element is everything from the start tag to the end tag मैं यह से आपको बताए था पहले हम लोग को start करना था फिर उसको बद end करना पड़ जाता है आप चाहे तो इस हमेरे इस वीडियो में से आप screenshot करके save कर सकते हो तो चलिए दोस्तों हम आगे अब next page प्यार आचुके हैं तो मैंने आपको बताया था कि हम आपको आगे में पूरा पूरा structure भी बताएंगे तो आप यहां पर देख सकते हो HTML page का जो structure यहां पर में below is the visualization of an HTML page structure HTML का page कैसा बनता है तो यहां आप देख सकते है HTML हम लोग इस तरह कर देंगे फिर आगे head का मतलब जो शुरुआती हम लोग कर रहे हैं यानि फिर उसके आद में जो title हमारा होता है जो page का title बनता है जो हमारे प्रेड यहां पर बॉड़ी फिर यहां पर है एच वन यानि के heading फिर paragraph फिर पी का मतलब एनधर paragraph मतलब कि जो पीक के बाद में आता है फिर यहां पर देख सकते हो बॉड़ी को हमने यहां पर close कर दिया यहां पर start किया था यहां पर body को close कर दिया है जो आगे HTML start किया था उसे बताय गया था पेज में तो आज की लिए बस इतना ही हमारी चैनल को सब्सक्राइब करकर नेक्स्ट वीडियो का इंतजार दूर किजिएगा तब तक लिए जय हिन जय भारत और ज्यादा ज्यादा वीडियो को शेयर करें